नमस्का वियुस आपका स्वागत रेडियो द्वारका में आज हम आए में इसकौन मंदिर द्वारका में और यहाँ पर वर्ड हीरिंग डे के मौके पर एक हीरिंग कैम्प लगा हुआ है इस कैम्प को और्गनाइज किया है डॉक्टर राम कुमार ने जो की डारेक्टर है रै प्रभुजी से प्रभुजी आपका बहुत बहुत स्वागता है तो आज वर्ड हीरिंग डे है और थर्ड मार्च और वेरी स्पेशल डे क्योंकि यहां पर डॉक्टर राम जो है अपने रैंपो क्लिनिक के माध्यम से हीरिंग एबिलिटीज को चेक कर रहे हैं और यह बहु में आज है वो सारा का सारा ग्यान पांच जार साल पहले ही लिपी बद्ध होकर के संसार को प्राप्त हुआ उससे पहले कहते हैं कि पहले करण धर होते थे लोग सुनकर के याद रखते थे श्रोतह पंथा सुनकर के सब कुछ याद रहता था तो अगर कान ना होते तो यह ग जर्व वती हो तो फो स्को ध्यान से शरवन करना चीजए अध्यात्मिक चीज़ होगा जो apt की डेवलप्मेंट सुति की उधारन आभी मन्यओंने अपनी मा की जरव में ही यान रिया अज़़ी अपनी मा की कीफार, ओर काई इंदरील में ही जो है Z कि एज जब बढ़ती है तो सबसे पहले इंद्री जो है और गन यही चला जाता है इसलिए इसका ठीक रहना डॉक्टर राम के उपर निर्वार है डॉक्टर जितेंदर डॉक्टर विजे जो है इनके उपर बहुत निर्वर है अगर यह लोग हमारे कान को ठीक रखें तो हम अ सबसे पहले में यह बताना चाहूंगा कि सुनना एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हमारे अबिलिटी जो भी ऑफर हुआ है हम जितना इसका एक प्रिजर्ब करके यूज करें उतने लॉंगविटी और लंबे टाइम तक हम यूज कर सकते हैं कई बार डे टो डे लाइफ में छोटी छोटी एक्टिविटी जो हम जानते अच्छान के यही है कि सबसपहले कोई भी सुनने से रिलेटेड कुछ भी दिक्कत आ रहे हैं तो जो concerned audiologist हैं, ENTs हैं, उनसे consult करना और expert लोगों के parameters पे ही अपना कान के बारे में उनसे expert सलाह लेना है। इस तरह से हम अपने कान की सुरक्षा कर सकते हैं और लंबे टाइम तक हम healthy hearing enjoy कर सकते हैं। तो यह सब मेरे साथ दिल्ली की जो ब्रांच है इंडियन Speech and Hearing Association की उसके जर्नल सेक्टरी Mr. Jitendra Shani मेरे साथ हैं, Jitendra जी hearing और speech एक बहुत इंपोर्टेंट रोल प्ले करती हैं लाइब आम तरह पर हमने देखा हैं लेकिन जितनी इनकी इंपोर्टेंस होती है लोग शैद उतना किना नहीं रख ते encountered लावड म्यूजिक सुनते हैं और बी तरह की जो शैजें उनको बहुत loud प्रैशर हॉंस यह सब चीज़े कि कितना नुकसान पहुँगाती है कि loud music सुनने से सबसे पहले तो आपके चो कान की जो सुनने की शमता है वो कम हो सकती है और उसके अलावा आपको कई सारे जैसे बोलते हैं अवसाद या टेंशन या तनाव ये सारी चीज़े भी हो सकती है तो आपने भी देखाऊगा जब आप किसी शांत जगे में रहते हैं तो आप बड़ा आराम दायक फील करते हैं बट जैसे आप बजार की ट्राफिक की नॉइस में जाते हैं तो एक रिडिशन सी हो जाती है घर जाके आप सोचते हो कि थोड़ी देर के लिए मैं आराम करूँ तो ये सबसे हमें दूर रहना जरूर है लेकिन आजकल की लाइफ स्टाइल ऐसी बनगे कि इतना सब कर पाना मुश्किल है तो मैं जो अपना सिंपल सा मैं जो खुद पर अपलाय करता हूं सबके पास एरफोन्स होते हैं जो कान को प्रॉपरली पैक कर देता हैं तो जब मैं मैं ट्रवल कर रहा होता हूं या बस में ट्रवल कर रहा होता हूं तो मैं उनको एरफोन को लगा लेता हूं यहां पर चलती है तो जहां भी पॉसिबल है यह उस ताइम पर नहीं है जब आपको इंफर्मेशन में लिगा कि मुझे लगता इंडिया में बहुत सारी बहुत एक बड़े सेक्टर को इंफर्मेशन पता भी नहीं है तो आपके एरफोंस हैं जो आपके कान को प्रॉपरली पैक करते हैं वो वाले जो टिप वाले होते हैं अब उनको भी अगर पहनेंगे तो कुछ हद तक जो नॉइस होती है वो कम हो जाती है तो अगर यह सारी चीजे रहेंगी तो एक आराम दायक जिन्दगी जैसे टेंशन फ पढ़ेगा ऐसे नहीं कि पहने से कोई नुकसान है बट जब हमारे पास भागवान का दिया हुआ इतना अच्छा एक इंद्रिय है जिसे हम पुरे लाइफ लॉंग प्रिजर्व करके रख सकते हैं तो क्यों नाम अपने ओरीजिनल से काम चलाएं तो यह सब मेरे साथ डॉक तो हीरिंग लिसनिंग का अवेरनेस आज हम कॉमुनिटीज को ना इज गिफ्ट हम लोग एज फ्री सर्विसेज देखर करके हम लोग टीम ओफ डॉक्टर्स प्रोफेशनल्स ना इस्पेसली और लाइसकल दिपार्टमेंट यह आज कॉमुनिटीज को दे रहे हैं आज अग कैसे हम लोग कॉमुनिटीज में इसका आवेरनेस बढ़ा करके और उनको करेक्ट टाइम में हीरिंग लास अगर हो तो उनका करेक्ट टाइम में अर्ली इंटेवेंशन कर सकते हैं और कॉमुनिटीज को यह भी बता सकते हैं कि आज कल क्या हो रहा है कि दो में से एक ऐसे हैदर वो लाओड स्पिकर से हिंगेज हो रहे हैं एदर वो हेड़ फॉन यूज कर रहे हैं तो इस कारण से हम लोग देख रहे हैं बहुत सारा यूथ लोगों को भी आजकल हीरिंग लास हो रहा है और इसके साथ अधर रिलेटेड ही प्राबलम भी हो रहे हैं जिसके कारण वो लोग बहुत सरा jobs है जिसे ये pilots है जो class 1, class 2 के pilots होते हैं उनमें भी hearing loss को ये industrial में apply कर रहे हैं उनमें भी hearing loss नहीं हो तभी select करेंगे actually तो communities को भी हम बताना चाहरे हैं ये hearing जो है बहुत important है और day to day अभी communities में आपको job अगर hearing आप अच्छा से रखेंगे तो आपको job भी मिल सकती है और otherwise अगर speech अच्छा नहीं रहेगा तो आपको मुश्किलें आएगी आपको जो competitive interviews है उसमें आपको मुश्किलें आएगी तो हमे तो हमेशा डरे नहीं ही audiologist के पास जाए और hearing चेक कराएं आपकी speech भी उसी पर depend रहती है आपकी जो listening abilities है वो उसी पर depend रहती है तो हमेशा कोसिस करें कि time to time उसका use करें और time to time consult करें तो वीर्स आप देख सकते हैं कि camp शुरू हो चुका है लोग यहां पर आ रहे हैं अपना check-up करा रहे हैं और लोगों को यहां पर परमर्ज दिया जा रहा है कि यह किस तरह से अपने कानों का सुनने का और बोलने की जो शक्तियां उनका ध्यान रख सकते हैं तो आपसे विदा लेते हैं बनी रहें रेडियो द्वारका के साथ